अभी मैं पहले विहार में उसके बाद कल बंगाल में हमने मैं था तो आज में 37 गड़ पहुंचा हूँ मैं अभी 37 में राइपूर में हूँ राइपूर में भी हमने 37 को जो है अभी आशेना रैविट फार्म का अपना फार्म जो फार्मिंग स्टार्ट कर दी है अभी मैं राइपूर में हूँ यहां जो फार्म चलाते हैं उनका नाम है अर्पित अगरवाल जी अभी वो यहां पर नहीं है उनको कुछ काम चल लिए अर्जेंट कहीं बाहर जाना पड़ेगा तो मैं यहां पहुंचा हूँ यहां यह जो फार्म है यह फार्म आप देशिये यह फार्म पहले पॉल्टरी फार्म था तो पॉल्टरी फार्म को अभी लिया है और इस पारम के अंदर ये रैबिट फार्मिंग कर रहे हैं, इसके अंदर ये पदला यूनिट का एक फारम है, जो यहां पर स्टार्ट किया है, इस फारम में RPG नहीं है, लेकिन यहां पर यही है कि यह जो खरगोस, हमने पांचे तरह की जो वराइटी है, सोवेच इंचला, ग आप जो इनको खाने में क्या क्या दे रहे हैं, खाने में मैं बर्सिन दे रहा हूं, बर्सिन, तुबा, दो पहर में मैं पत्ता गोभी दे रहा हूं, दो पहर में पत्ता गोभी, जी, साम के फीड दे रहा हूं, साम को फीड दे रहा हूं, एक टाइम फीड दे रहा है, दो तो आपको यहां काम करने में कोई दिख्गत आरी तो गास में जो फत्ता गोफियों बर्सी आपके लिए से बाहर में यहां जवार होगारा है जापने जवार भी में लाला है जैसे यह जवार है तो यह भी आपको देते हैं पानी कितनी बार ढलते है पानी सूबै हैं ठीक है तो काम करने कोई दिक्षत आपको लग लगी है खर्गोश में कोई विमारी है कुछ तो और जो है उसमें आपके पास कोई बच्चा भी हुआ है तो दिखाईए आपके पास कौन सा बच्चा कहा के है कितने खरगोष के बच्चा दिया है तिन खरगोष ने भी बच्चा दिया है यह अब कितने जिन पहले बच्चा दिया था चोबिश तारीक का बच्चा है इसका बच्चे का आख वर दिया है बार का खाना थोरा बहुत खाते हैं खाना शुरूं किया है बार से थाड़ा मोश अब नहीं किया है तो देखेंगे दोस्तों मेरे हें आप यह प्रद्ट वीडियो कि अब अहां पर नहीं है वा otherल में यहां तो दूसरा दूसरा वीडीयो जाले वो अर्पिजी से बात कर सकता है और फारम देख लिए कि आना चाहता तो आके देख सकता है धन्यवाद